रौ पपया सबजी बनाने के लिए कच्चे पपिता को नमक और हल्दी डाल कर उबाल ले एक पैन में मुंगफली, लाल मिर्च, जीरा और सफेद तिल डाल कर भून ले भून जाने पर उसे मिक्ष्चर में पीस ले दुसरे पैन में तिल गरम करें, फिर उसमें राई, चना डाल, हल्दी पाउडर, कटी हुई हरी मिर्च और कडी पता डाल कर अच्छे से भून ले अब उसमें भून कर पीसा हुआ मिश्रन और उबले हुए कच्चे पपिता डाले और उसे अच्छे से मिलाए अंत में स्वाद अनुसा नमक डाले और एक से दो मिनिट मद्यम आंच पर पकाए उपर से धन्या पता डाल कर गानिश करे हमारा रौप अपया सबजी सर्व करने के लिए तयार है